नमस्कार दोस्तों, मैं आपका पत्रकार साथी कृष्ण कुमार, ताज़ा खबर में आपका स्वागत है। आज हम आपको दिखाते हैं एक विशालकाय अजगर। जी हाँ, गरियाबंद ज़िले में एक विशालकाय अजगर देखने को मिला है। गरियाबंद ज़िले की फिंगेश्वर विकासखंड के सिर्री कला गांव में ये देखा गया है। आप मेड़ पर देखिए, थोड़ा सा नज़र देखिए, अभी वो मेड़ से नीचे उतर रहा है और बिल्कुल धीरे धीरे रास्ते को क्रॉस करने की कोशिश कर रहा है। देखिए आप, आधा रास्ता क्रॉस कर चुका और अभी भी उसका जो पीछे का हिस्सा है वो मेड़ पर लगा हुआ है। और ये देखिए, ये तस्वीरों में अब आपको साफ नज़र आना शुरू हो गया होगा कि अजगर कैसे धीरे धीरे रास्ते को क्रॉस कर रहा है। मैं इसके बारे में आपको जानकारी दे दूं कि सिर्री कला गांव में ये अजगर देखने को मिला है। सूखा नदी के किनारे ये गांव बसा हुआ है और ये वीडियो वहां के ग्रामीणों ने बनाया है। ग्रामीणों के मुताबिक ये नदी से निकल करके गन्ने के खेत में जा रहा है और देखिए कितनी धीरे धीरे ये चल रहा है। इसके बारे में हमने वन विभाग से भी जानकारी हासिल की है, तो फिंगेश्वर वन विभाग के जो रेंजर हैं तिवारी जी, उन्होंने इस बात की पुष्टि की है कि ये सिर्री कला गांव का ही वीडियो है और ये जो वीडियो में दिखाई दे रहे हैं अजगर, इस तरह के वहाँ लगभग आधा दर्जन, मतलब पाँच से छः ऐसे अजगर सिर्री कला में मौजूद हैं। उनके मुताबिक जो सूखा नदी है वो और जो वहाँ का रेतीला इलाका है, ये इनके लिए काफ़ी अनुकूल माना जाता है और इसीलिए यहाँ पर ये इतनी मात्रा में पाए जाते हैं। और ये देखिए बिल्कुल धीरे धीरे ये जो अजगर है आगे बढ़ रहा है और जिस तरह वीडियो में दिखाई दे रहा है कम से कम पंद्रह फीट से ज़्यादा का ये अजगर होगा और काफ़ी अभी यंग दिखाई दे रहा है ये। और मैं आपको एक अच्छी बात ये भी बता दूं कि फिंगेश्वर विकासखंड का जो सिर्री कला गांव है, सूखा नदी के किनारे बसा हुआ है और वहीं पर नदी में क्योंकि इस तरह के जो जीव जंतु हैं वो पाए जाते हैं, ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं, उनके अनुकूल ये वातावरण रहता है। और ये देखिए अब ये रास्ता क्रॉस करके गन्ने के खेत में घुसने की कोशिश कर रहा है और ये देखिए अब ये आगे का हिस्सा उसका जा चुका है, हम पीछे का हिस्सा आपको दिखा रहे हैं। और ये देखिए कितना बड़ा ये अजगर है और ये देखिए ये अब इसकी पूंछ आपको दिखाई दे रही होगी। ये वीडियो सिर्री कला गांव का है और वन विभाग ने इसकी पुष्टि की है। और इसमें सबसे राहत की बात ये है कि इन अजगरों द्वारा आज तक ग्रामीणों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया गया है। आगे भी हम इस तरह की जानकारी लेकर आपके बीच आते रहेंगे। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।